वेल हेलो दो ग्राफिक कार्ड दोनों मार्केट के अंदर बिक रहे हैं AMD के और nvidia के, लेकिन कौन से वाले लेना चाहिए? एंड ये वीडियो टोटली फोकस करने वाली है AMD के ऊपर एंड फिर अंत में जाकर थोड़ा बहुत कंपैरिजन कर देंगे with Nvidia laptop and desktop दोनों का, ताकि एक क्लियर पर्सपेक्टिव मिल जाए क्या AMD के gpu's को खरीदना चाहिए इन 2024 या फिर कभी भी। शुरुआत करते हैं वीडियो की। Let's talk about AMD के gpu's. Let's go. तो वेल तुमको नहीं पता अगर, तो AMD एक्चुअली बनाती है प्रोसेसर्स एंड ग्राफिक कार्ड दोनों। प्रोसेसर के अंदर तो इन लोग का धंधा अच्छा चल रहा था जब तक इंटेल अपनी नाइन्थ जनरेशन पे था, टेंथ जनरेशन पे था, इलेवन जनरेशन, तब तक भाई साहब ये लोग पीक करके दुनिया पार करके निकल चुके थे। डेफिनेटली ट्वेल्थ जनरेशन से इन लोग का मार्केट शेयर थोड़ा कमाना शुरू हो गया एंड फोर्टीन जनरेशन आते आते काम ही थोड़ा सा डामाडोल हो गया। हाँ, किसी और वीडियो के बारे में बात करेंगे अच्छे से इस टॉपिक पे। लेकिन जीपीयू के अंदर इनकी जो radeon सीरीज है वो कभी एक्चुअली nvidia को हंड्रेड परसेंट मार्केट से निकाल नहीं पाई, कभी इतनी बड़ी टक्कर दे ही नहीं पाई। एंड इसके बहुत सारे प्रोडोमिनेंट रीजन, जिनमें से एक सबसे बड़ा रीजन मैं मान, हर जनरेशन के gpu's को निकालना, लेकिन एक्चुअली उनके साथ जो कॉम्बिनेशन है उतने ना देना। एक्चुअली इनके nvidia के साथ ज्यादा कॉम्बिनेशन आते हैं, खुद के जीपीयू के साथ कम। एंड इसी रीजन की वजह से लोगों के तक बात ही नहीं पहुंच पा रही, भाई ऐसे gpu's आ रहे हैं। प्री बिल्ड desktop देख लो या फिर लैपटॉप्स देख लो। एंड बजट रेंज के अंदर इनका एक पॉपुलर हुआ था combination Dell G five S E के साथ, I think ये laptop का नाम, जहां पर ये लोग फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच और शायद फिफ्टी सिक्स हंड्रेड था ऐसा कोई टाइप का जीपीयू को पेयर अप करके बेच रहे थे। बट द प्रॉब्लम इज कि एक्चुअली वो हीट ज्यादा जनरेट कर रहा था, तो इसी रीजन की वजह से लोगों ने उसे अवॉइड किया एंड वो एच पी ओमन सिक्सटीन या फिफ्टीन की तरफ चले गए। पर यही कहानी खत्म नहीं होती, इनके जो gpu's हैं वो एक्चुअली प्राइस तो ठीक होते, लेकिन जिस प्राइस पे आते हैं उस प्राइस पर nvidia जितनी परफॉर्मेंस नहीं दे पाते, तो परफॉर्मेंस में भी कमी आ जाती कहीं कहीं, तो कस्टम desktop वाले इन लोग की तरफ जाते ही नहीं। एंड दूसरी बात है, ये लोग रे ट्रेसिंग या फिर करंट एफएसआर या फिर डीएलएसएस जो भी कह लो उसको बहुत लेट आए। वैसे एफएसआर एंड डीएलएसएस दोनों अलग technology, FSR is software based और DLSS is hardware based upscaling, but ये लोग बहुत लेट से लाए। हाँ, एफएसआर की मैं तारीफ करता हूँ बिकॉज सारे gpu's के लिए आए हैं मैक्सिमम के लिए, लेकिन स्टिल रे ट्रेसिंग ये लोग लेट से लाए, जबकि ये लोग nvidia के पहले ला सकते थे एंड वहां पर एक मार्केट बना सकते थे। लेकिन जैसे rtx सीरीज आई तैसे इन लोग के भी आ गए रे ट्रेसिंग वाले ग्राफिक कार्ड। एंड उसके बाद ये लोग एक्चुअली परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा ठूंस के देते थे। जो भी laptop के अंदर जीपीयू आता था इनका वो काफी ज्यादा पावरफुल होता था, बट दिक्कत एक जगह आ जाती, हीट उतनी जनरेट करता था कि वो अपनी मैक्सिमम पावर पे कभी पहुंच ही नहीं पाता, यानी कि इनस्टेबल परफॉर्मेंस। वहीं पे nvidia के जितने gpu's है सब स्टेबिलिटी के साथ काम करते हैं, और यहाँ पर मैं बारी बारी थोड़ा बहुत कंपेयर भी कर रहा हूँ और जेन्युइन तरीके से laptop एंड desktop के लिए थोड़ा आगे कंपेयर करते हैं। एंड वहां पर एक और दिक्कत आ जाती है कि जो इनके gpu's है वो वाइड रेंज में आते ही नहीं, स्पेशली फॉर laptop या फिर desktop इटसेल्फ। एकदम बजट रेंज से कुछ स्टार्ट नहीं होता पंद्रह हजार के आसपास, हाँ आते हैं लेकिन परफॉर्मेंस अच्छी नहीं देते, तो बात ही करना बेकार हो जाता है। एंड उसके बाद जो हाई रेंज पे आते हैं वहां पर nvidia लोग ज्यादा प्रेफर करते हैं because of the stability, good service and consistent performance. And consistency बहुत जरूरी हो जाती है बिकॉज अगर मैं एक दो घंटे अपना काम कर रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि तीन घंटे बाद मैं रुक जाऊंगा, शायद तीसरे घंटे भी उसे वो काम करना पड़े। एंड तीसरे घंटे पे जाके जो परफॉर्मेंस का डिप आता था बिकॉज ऑफ कूलिंग, और तुम लोग कहोगे पंखों की दिक्कत है तो इसके अंदर स्वयं साक्षात एसी भी फिट कर दो तो वे भाई साहब थोड़ा एक दो डिग्री गर्म ही हो जाते थे, मतलब जिसका लिक्विड कूलिंग से कुछ नहीं हो रहा तो उसका आगे क्या ही होगा। एंड लैपटॉप्स के अंदर तो भाई ये लोग हार ही मान चुके हैं, एक लाख एक लाख बीस हज़ार के आसपास जहाँ पर करंट इंटेल की जनरेशन आती है एंड इनकी भी करंट जनरेशन खेल रही है, वहाँ पर इनके पास कोई ग्राफिक कार्ड ही नहीं जो ये पेयर करें laptop. एटलीस्ट मैंने तो नहीं देखा, अगर तुमने देखा है तो कमेंट्स में बताना। बेचो। लेकिन अब जरा कंपैरिजन कर लेते हैं बराबर का कंपैरिजन you know तो laptop के अंदर डेफिनेटली मैं nvidia को खुला रिकमेंड करता हूँ। कंक्लूजन देता चल रहा हूँ लगे आप, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल परफॉर्मेंस देते हैं एंड टू बी ऑनेस्ट जितने अच्छे कॉम्बिनेशन वो तुम्हें सिर्फ़ nvidia के साथ देखने को मिलेंगे। और हाँ अगर तुम लोग को लग रहा है यार मैं बारी बारी हर जीपीयू कंपेयर करूँगा तो वो पॉसिबल नहीं है। गूगल सर्च पे तुम्हें आराम से मिल जाएगा दो ग्राफिक कार्ड का कंपेरिजन हाँ अगर स्पेसिफिक कोई पॉपुलर डिमांड है तो वो कमेंट्स बता सकते बाकी nvidia के gpu's तुम्हें nvidia के जो डिफरेंट ब्रॉडकास्टिंग फीचर है उनका भी फ़ायदा देगा और रे ट्रेसिंग ज़्यादा स्टेबल है nvidia के gpu's पे प्लस जो डीएलएसएस टेक्नोलॉजी है वो एफएसआर से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन काम करती है। बिकॉज़ एफएसआर सिर्फ़ सॉफ्टवेयर लेवल जाता है बिकॉज़ एफएसआर सिर्फ़ सॉफ्टवेयर लेवल जाता है वेयर डीएलएसएस जो है वो हार्डवेयर लेवल पे रहकर तगड़ी अपस्केलिंग करता है। पता भी नहीं चलता कभी कभी अपस्केल्ड है। तो इसी रीजन की वजह से मैं nvidia रिकमेंड करूँगा और AMD का जो ग्राफिक कार्ड है वो तुम्हें बहुत बजट में देखने को मिलेंगे। पचास साठ हज़ार के आसपास एक एचपी का laptop आता है जहाँ पर ये लोग अपना ग्राफिक कार्ड देते हैं। फिर सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच में एक आता है एंड ऐसे करके एटी टू नाइनटी में एक दो होगा। बस over a lakh latest current specification के साथ इनका आई थिंक कोई laptop आता ही नहीं है। विद इनके gpu's खुद के प्रोसेसर के साथ खुद का जीपीयू नहीं पेयर अप कर पा रहे हैं। और ये चीज़ इंटेल के gpu's पे भी लागू होती है, उनके बारे में कभी और वीडियो में बताएँगे। बाकी मैं एक और चीज़ से खफा हूँ स्पेसिफिकली इन laptop AMD वाले अपना प्रॉपर कॉम्बिनेशन के साथ तगड़ी परफॉर्मेंस निकाल सकते थे बिकॉज़ घर की खेती है ना प्रोसेसर घर का ग्राफिक कार्ड घर का, उसको अच्छे से मिलाइए एंड एक तगड़ी परफॉर्मेंस वाली मशीन बनाइए। एकदम hundred percent performance oriented gaming productivity everything obviously stability आ जाएगी ना जीपीयू एंड सीपीयू के साथ, अगर सेम घर के हो। ना इंटेल कर पाया, ना AMD कर पाया। वेयर एज इंटेल और nvidia की जोड़ी लोगों को आजकल मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है एंड वो ये काम कर लेते हैं हाइब्रिड आर्किटेक्चर बोले तो। बट हाँ ओवरऑल तरीके से मैं कहता हूँ laptop के अंदर आज की डेट के लिए nvidia ज़्यादा अच्छे से रिकमेंडेड है। इसको भूल जाओ। लेकिन desktop के बारे में बात करते हैं। desktop के अंदर चीज़ें एक्चुअली थोड़ी सी बदल जाती अब देखो प्री बिल्ड पे हमारा जोड़ नहीं है, तुम्हारा जोड़ नहीं है एंड प्री बिल्ड के अंदर ज़्यादातर आते ही हैं nvidia के साथ। और प्री बिल्ड desktop में उतना रिकमेंड भी नहीं करता। कस्टम desktop के अंदर बात करें तो वहाँ पर डेफिनेटली अब बाबर आज़म बन सकते हैं, लेकिन अपने हिसाब से कस्टमाइज चीज़ें लगा सकते हो। एंड जो AMD के gpu's है वो बजट रेंज के अंदर, थोड़ा मतलब कम प्राइस के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस निकालते हैं। मैंने एक ऑल AMD पीसी बिल्ड भी किया है चैनल पर, जाके चेकआउट कर सकते हो उसे। तो वहाँ पर थोड़ा बहुत मैंने ग्रंथ बांटा इस चीज़ के बारे में। पर desktop के अंदर डेफिनेटली ये थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी तो नहीं कहूँगा सेवेंटी थर्टी मामला हो जाता है। अगर तुम्हें लगता है कि यार बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं मिल रहा है कि राइजन सेवन के साथ R X sixty six fifty X T GPU मिल गया है पचास साठ हज़ार रुपए के अंदर तो that is the combination we are searching for जो कि बजट के अंदर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल बट स्टिल अगर स्टेबिलिटी चाहिए लॉन्ग टर्म में ज़्यादा दिक्कतें नहीं चाहिए तो अभी के हिसाब से nvidia वहाँ भी जी जाता है। लेकिन तुम्हें चाहिए यार कम प्राइस के अंदर रॉ परफॉर्मेंस मिल जाए ज़्यादा। rtx से उतना मतलब नहीं है रे ट्रेसिंग से उतना मतलब नहीं है डीएलएसएस से उतना मतलब नहीं है एफएसआर से काम चल रहा है। एंड ऐसा नहीं है रे ट्रेसिंग ये लोग करा नहीं पाते हैं, कराते हैं, पर nvidia जितनी शार्प एंड अच्छी नहीं होती, बाकी काम हो जाता है। तो अगर तुम्हें कुछ इस प्रकार के थॉट्स आ रहे हैं तो एक बार AMD का जीपीयू ट्राई कर सकते हो। रॉ परफॉर्मेंस के अंदर तो मैं पर्सनल गारंटी दे रहा हूँ, निराश नहीं हो गया अगर अच्छा वाला लेते हो तो बिकॉज़ इनकी जो सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ है उसके अंदर कुछ स्पेसिफिक ही अच्छे हैं। ऑब्वियसली हर प्राइस के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। बट पच्चीस हज़ार के आसपास मैंने एक टेस्ट किया सिक्स 650 XT and maximum games के अंदर ये अच्छा आउटपुट देता है। एंड हाँ इस चीज पे भी डिपेंड करता है तुम कौन सा गेम खेल रहे हो, बिकॉज कुछ गेम होते हैं जो nvidia के लिए ज्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज होते हैं एंड कुछ गेम्स होते हैं जो radeon के लिए ज्यादा अच्छे से ऑप्टिमाइज होते हैं, पर ओवरऑल गेम्स दोनों के लिए ठीक ठाक तरीके से ऑप्टिमाइज होते हैं, सिर्फ एक दो गेम्स की बात होती है बस। तो बस यार आपके यार वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब के बटन को दबा देना। बाकी आई होप यार मैं तुम्हारा डिसीजन मेकिंग में कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कोई क्वेश्चन है तो डेफिनेटली कमेंट्स में पूछ सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट। चैनल पे जाओ, वीडियो चेकआउट करो, बाय। भाई साहब यहाँ कोई हिमेश रेशमिया का गाना बजा रहा है, तेरा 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 सुरूर।